Hello my dear friends, welcome to Knowledge Origin. आप सभी का knowledge Origin के youtube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। I hope you are doing well in your life और आप सभी की स्टडीज़ एंड हेल्थ बहुत अच्छी चल रही होगी। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है, इस चैनल पर हमने uttarakhand police से रिलेटेड एक वीडियो सीरीज स्टार्ट करी है, जिसमें हम आपके लिए कवर कर रहे हैं उत्तराखंड और जीके पोर्शन को। उत्तराखंड में हम परीक्षा वाणी के चैप्टर वाइज एमसीक्यूज़ आपको प्रोवाइड करा रहे हैं और जीके में हम हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और करंट अफेयर्स, कंप्यूटर, साइंस, इन सभी पार्ट सब्जेक्ट्स को कवर कर रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आ रखे हैं इंडियन पॉलिटी के टॉप 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्रेस द बेल आइकन, ताकि जब भी हमारी कोई न्यू वीडियो आए सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ स्टार्ट करते हैं हम आज के फर्स्ट क्वेश्चन से, जो कि है a federal structure for India was put forward by the, यानी भारत के लिए एक संघीय ढांचा सबसे पहले निम्नलिखित द्वारा प्रस्तुत किया गया था। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि फेडरल स्ट्रक्चर क्या होता है। देखिए, किसी भी देश की जो गवर्नमेंट होती है वो दो टाइप की होती है, ठीक है। पहला आता है फेडरल गवर्नमेंट, ठीक है, फेडरल गवर्नमेंट। दूसरा आता है यूनिटरी गवर्नमेंट। जो फेडरल गवर्नमेंट होती है इसमें टू लेवल ऑफ गवर्नमेंट होती है, यानी एक गवर्नमेंट होगी सेंट्रल में, दूसरी गवर्नमेंट होगी स्टेट में। लेकिन यूनिटरी गवर्नमेंट में क्या होता है, सिर्फ एक ही गवर्नमेंट होती है, ठीक है, नेशनल में भी और स्टेट में भी, नेशनल वाइज सिर्फ एक ही गवर्नमेंट होती है। यहाँ पर जो पॉलिटिकल पावर होती है वो शेयर होती है, यानी सेंटर के पास अपनी अलग पावर होगी और स्टेट के पास अपनी अलग पावर होगी फेडरल में। लेकिन यहाँ पर जितनी भी पॉलिटिकल पावर होती है वो सिर्फ सेंटर के पास रहती है। फेडरल गवर्नमेंट में क्या होता है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें फेरबदल करना यानी अमेंडमेंट करना या संशोधन करना वो बहुत रिजिड होता है और ये कोडिफाइड होता है। यानी जो भी कॉन्स्टिट्यूशन होगा फेडरल गवर्नमेंट का, एक तो लिखित होगा, ठीक है, रिटर्न, और वो रिजिड होता है, उसको आ, क्या करना, चेंज करना, यानी उसको हम अमेंडमेंट इतने आसानी से नहीं कर सकते। यानी बट यूनिटरी गवर्नमेंट में क्या है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना फ्लेक्सिबल है और ये अनकोडिफाई यानी अनरिटन होता है और फ्लेक्सिबल होता है, यानी हम इसको क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो आप ये सारे जो पॉइंट्स हैं ये फेडरल और यूनिटरी गवर्नमेंट के होते हैं। अब मेन बात आती है इंडिया किस टाइप की गवर्नमेंट बनाता है, ठीक है। इंडिया क्या है, कहने को तो फेडरल गवर्नमेंट है, ठीक है, लेकिन ज़्यादा वो उसका झुकाव यानी उसको टिल्ट कहाँ की तरफ को है, यूनिटरी गवर्नमेंट की तरफ को है। कहने को इंडिया फेडरल गवर्नमेंट है, लेकिन उसका झुकाव कहाँ की ज़्यादा तरफ को है, यूनिटरी गवर्नमेंट की तरफ को है। तो इसीलिए इंडिया की जो गवर्नमेंट कहलाती है वो क्वासी फेडरल सिस्टम कहलाती है, ठीक है, क्वासी फेडरल सिस्टम गवर्नमेंट कहलाती है। तो इसीलिए इंडिया का जो भी ये फेडरल स्ट्रक्चर है ये कहाँ से फॉरवर्ड लिया गया है? ये लिया है एक्ट ऑफ 1935 से संशोधित है, ठीक है। तो जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया गया है, जो भी आजकल का प्रेजेंट में हमारी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो मेजरली कहाँ से इफेक्टेड है? वो एक्ट ऑफ 1935 से ही प्रेरित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how does the constitution of India describe India as, यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, ठीक है, इंडिया को कैसे डिस्क्राइब करता है, वर्णित करता है। तो अगर आपके पास आर्टिकल नंबर वन आप पढ़ा होगा, यानी अनुच्छेद नंबर वन, उसमें कहता है इंडिया दैट इज़ भारत, ठीक है, India that is Bharat shall be a union of states, India that is Bharat shall be a union of states, यानी राज्यों का एक संघ है, ठीक है, इंडिया जिसे हम भारत भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट है the system of judicial review originated in, यानी न्यायिक समीक्षा की प्रणाली उत्पन्न कहाँ से हुई थी? तो ये हुई थी ऑप्शन नंबर फोर यूएसए। अब जुडिशियल रिव्यू क्या होता है? आपको पता है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के तीन पिलर हैं, एक है लेजिस्लेटिव, दूसरा है एग्जीक्यूटिव और तीसरा है जुडिशरी। तो लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव जब भी कोई न्यू लॉ बनाते हैं या कोई भी एक्ट बनाते हैं तो ये एक्ट वहाँ के लोगों के लिए, पीपल के लिए वैलिड है या किसी के राइट्स या किसी की भी जो भी क्या होते हैं अधिकार होते हैं उसको ख़त्म तो नहीं कर रहा है। तो ये चीज़ें देखने का काम क्या होता है जुडिशरी के, जुडिशरी क्या होता है, यानी उस लॉ के वैलिडिटी को चेक करता है, ठीक है। तो ये जुडिशियल का काम होता है। तो इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, जुडिशियल रिव्यू कहते हैं। तो ये कहाँ से लिया गया है? ये यूएसए से लिया गया है। नेक्स्ट है प्रिवेंटिव डिटेंशन मीन्स, यानी निवारक निरोध का मतलब क्या होता है। देखिए, जब भी आपको पुलिस अरेस्ट करती है तो सबसे पहले वो आपको एक रीज़न बताएगी कि पुलिस आपको क्यों अरेस्ट कर रही है। फिर वो 24 घंटे के अंदर यानी विद इन 24 आवर्स उसे पुलिस को आपको एक मजिस्ट्रेट के सामने क्या करना पड़ेगा, पेश करना पड़ेगा। तो ये सारी बातें किस में लिखी गई हैं, आर्टिकल नंबर 22 में लिखी गई हैं। लेकिन आर्टिकल नंबर 22 के सब आर्टिकल थ्री में भी ये भी लिखा गया है, अगर सपोज किसी जगह पर रैली हो रही है या आ, कहीं पर कुछ बहुत ही जनसभा है, ठीक है, और ये पर्सन है, अब इस पर्सन से खतरा है कि इस रैली में ये भगदड़ ना मचा दे, यहाँ पर कोई नुकसान ना कर दे, तो पुलिस उस <clears throat> भगदड़ को, उस घटना को प्रिवेंट करने के लिए, रोकने के लिए भी बिना किसी रीज़न के, यानी बिना किसी रीज़न के आपको क्या कर सकती है, गिरफ्तार कर सकती है और उसे आपको किसी भी मजिस्ट्रेट के सामने पेश भी नहीं करना पड़ता। तो इसी को कहते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन, यानी किसी होने वाली घटना को रोकने के लिए बिना किसी रीज़न के आपको क्या कर देंगे, नज़रबंद कर देंगे। तो डिटेंशन विदाउट इंटेरोगेशन ये कहलाता है प्रिवेंटिव डिटेंशन का मतलब। और ये आर्टिकल नंबर 22 के सब आर्टिकल 3 में है। What was the basis of constitution constituting the constitution assembly of India, यानी भारत की संविधान सभा के गठन का आधार क्या था? ठीक है, तो गठन के आधार क्या था? ये था कैबिनेट मिशन प्लान 1946। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाने का आइडिया था, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाने का आइडिया ये 1934 में किसने दिया था? एम एन रॉय ने दिया था। ठीक है, एम एन रॉय ने दिया था। ये कम्युनिस्ट पार्टी के एक लीडर थे, इन्होंने सबसे पहले आइडिया दिया था कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाने का कि हमारा भी एक कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए। तो बात करते करते 1946 में कौन आया था? कैबिनेट मिशन प्लान आया था। तो इसके तहत 16 मई 1946 को क्या हुआ था कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली को बनाया गया था। तो option number 2, cabinet mission plan. From the constitution of which country the provision of federation was borrowed while framing the constitution of India, यानी भारत का संविधान बनाते समय संघ का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो किस देश के संविधान से लिया गया है? ये लिया गया है ऑप्शन नंबर थर्ड, कनाडा की। ठीक है, और इंडिया कैसा, इंडिया का स्ट्रक्चर कैसा है? यह है क्वासी फेडरल। ठीक है, क्वासी फेडरल स्ट्रक्चर है, यानी जिसमें फेडरल सिस्टम भी आती है और यूनिटरी सिस्टम के भी गुण होते हैं। Who among the following was not a member of Constitution Assembly established in July 1946? तो इनमें से कौन कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के मेंबर नहीं थे? तो कौन थे? महात्मा गांधी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के मेंबर नहीं थे। तो ये सारे नाम जो आपके पास दिए गए हैं ये सारे मेंबर्स थे: पंडित जवाहरलाल नेहरू, अबुल कलाम आज़ाद, वल्लभ भाई पटेल, जे पी कृपलानी जी, राजेंद्र प्रसाद, सरोजनी नायडू, हरे कृष्ण महताब, गोविंद वल्लभ पंत, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, शरद चंद्र बोस, श्री राजगोपालाचार्य, एम असफ अली। तो ये सारे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के क्या थे? मेंबर्स थे, लेकिन महात्मा गांधी नहीं थे। नेक्स्ट है, who was the chairman of drafting committee of constitution, यानी ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? ये थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ड्राफ्टिंग कमेटी के क्या थे? अध्यक्ष थे। और जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली थी इसकी फर्स्ट मीटिंग, क्या फर्स्ट मीटिंग कब हुई थी? यह हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। ठीक है, 9 दिसंबर 1946 को फर्स्ट मीटिंग हुई थी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की। और जो उसकी सबसे one of the most important committees में से एक थी वो थी ड्राफ्टिंग कमेटी। तो इसके अध्यक्ष कौन थे? B R Ambedkar ji. Next है, India is a republic because, India को गणतंत्र कहा जाता है क्योंकि the head of the state is elected for a definite period. ठीक है, यानी राज्य का मुखिया एक निश्चित अवधि के लिए चुना जाता है और किसके द्वारा चुना जाता है? पीपल्स के द्वारा, यानी जनता के द्वारा चुना जाता है। इसलिए इंडिया को एक रिपब्लिक यानी गणतंत्र कहा जाता है।
Who was the constitutional adviser to the constitutional assembly of India, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र कौन थे, सलाहकार कौन थे? ये थे सर बी एन राव। ठीक है, सर बी एन राव, इनका पूरा नाम बेनेगल नरसिंह राव है। ठीक है, बेनेगल नरसिंह राव है। और बी एन राव कौन थे? ये थे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, यानी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, उसके फर्स्ट इंडियन जज, यानी फर्स्ट भारतीय क्या रह चुके हैं वहाँ, न्यायाधीश रह चुके हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में। ठीक है, सो फ्रेंड्स, ये थे आज के हमारे top ten most important Indian polity के क्वेश्चंस जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे, इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें and press the bell icon, जब भी हमारी कोई न्यू वीडियो आए सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इम्पोर्टेंट वीडियोस के साथ, क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।